हेलो एवरीबॉडी, स्वागत है आप लोग का आज की इस क्लास में। आज की क्लास में हम लोग करने वाले हैं प्रैक्टिस सेट नंबर सेवन, ठीक है। सिक्स प्रैक्टिस सेट ऑलरेडी कंप्लीट कर दिए हम लोगों ने। अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखे हैं तो उसका लिंक मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड किया, जाके आप लोग देख सकते हो, ठीक है। साइंस एंड मैथ की जो क्लास है आप लोगों को डेली बेसिस पर शाम चार बजे देखने को मिलती है, तो इस क्लास को आप लोग चार बजे डेली बेसिस पर देख सकते हो। और रेगुलर क्लास को लो जब तक आप लोग का पेपर नहीं हो जाता, क्योंकि मोस्ट इंपोर्टेंट क्लासेस आप लोग को प्रोवाइड की जा रही है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन इसमें आप लोग को प्रोवाइड किए जा रहे हैं, और वही क्वेश्चन मैं जो आप लोग को ऐड कर रहा हूं क्लास में, जो आप लोग को नेवी एमआर में पूछे जाते हैं। ओके, तो फटाफट से आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है। क्या बोला गया है पहले क्वेश्चन में? घन मीटर किसकी एसआई मात्रक है, ठीक है। Cubic metre is SI unit of, जो क्यूबिक मीटर है वो किसकी एसआई यूनिट होती है, ये आप लोगों से पूछा गया है। जब हम लोग द्रव्यमान या मास की बात कर रहे हैं तो इसकी एसआई यूनिट क्या होती है आप लोग की? किलोग्राम। वहीं अगर हम लोग बल या फोर्स की बात कर रहे हैं तो इसकी एसआई यूनिट क्या होती है आप लोग की? न्यूटन। और आयतन या वॉल्यूम की बात कर रहे हैं तो इसकी एसआई यूनिट क्या होती है आप लोग की? मीटर क्यूब होती है। और कार्य वर्क की बात कर रहे हैं तो इसकी एसआई यूनिट क्या होती है आप लोग की? जूल हो जाती है। समझ आया कि नहीं? तो इधर हम लोग को क्या चीज पता चल गई कि जो मीटर क्यूब है वो किसकी एसआई यूनिट है आप लोग की? आयतन, मतलब कि वॉल्यूम की। तो उत्तर क्या हो जाएगा हम लोग का? जो ऑप्शन नंबर सी है वो हम लोग का सही उत्तर होने वाला है। ओके, चलिए तो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। क्वेश्चन नंबर टू आप लोग स्क्रीन पर आ चुका है। क्या बोला गया क्वेश्चन नंबर टू में? सीसॉ में किस सरल मशीन का उपयोग किया जाता है? Which simple machine is used in seesaw. अब आप लोगों को पता है सीसॉ में जो सिंपल मशीन आप लोगों को प्रयोग में ली जाती है वो कौन सी है? लीवर हो जाएगा। समझ आया कि नहीं? तो इधर ऑप्शन अगर देखते हैं तो पुली भी आप लोग का गलत ऑप्शन है, व्हील रोटेटरी भी आप लोग का गलत ऑप्शन है, और फनल भी क्या हो जाएगा आप लोग का गलत ऑप्शन हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए जो आप लोग का सही उत्तर होने वाला है, ठीक है। तो होस्ट की जगह क्या कर दोगे आप लोग, इधर लीवर लिख लोगे, ठीक है। ये आप लोग का टाइपिंग मिस्टेक हो गया था। ओके, चलिए तो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की। क्वेश्चन नंबर तीन आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है। क्या बोला गया है? ईंधन के कैलोरी मान को मात्रक निम्नलिखित में से किस रूप में व्यक्त किया जाता है? The unit of calorific value of fuel is expressed in which of the following, ठीक है। तो आप लोगों की जो फ्यूल की कैलोरीफिक वैल्यू होती है वो आप लोगों की किस में व्यक्त की जाती है, ये पूछा गया है। तो आंसर क्या हो जाएगा आप लोग का? किलो जूल पर किलोग्राम के इक्वल। ऑप्शन नंबर ए आप लोग का सही उत्तर होने वाला है। तो अगर हम लोग आज के Mock Tests की बात कर रहे हैं तो अभी तक आप लोग देख रहे होंगे ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं आया है जिसमें आप लोगों को एक्सप्लेनेशन की जरूरत हो, ठीक है। मतलब डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं आज के Mock Tests में। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ पर। क्वेश्चन नंबर फोर्थ आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है। क्या बोला गया है क्वेश्चन में? उच्च ताप प्राप्त करने के लिए और कुकर में सूर्य की किरणें को केंद्रित करने के लिए निम्न में निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? Which of the following is used to focus the sun's rays in a solar cooker to obtain high temperature? ठीक है, तो आप लोगों को उच्च ताप प्राप्त करना है, ठीक है, जो सन रेस है एक ही पॉइंट पर आप लोगों को फोकस करनी होगी, तो उसके लिए कौन से मिरर का प्रयोग करोगे आप लोग, ठीक है। तो इधर आप लोग एक तो इसे चेंज कर लो, इधर मिरर कर लो, लेंस नहीं है आप लोगों का, ठीक है, क्या हो जाएगा आप लोग का लेंस की जगह दर्पण, समझ आया कि नहीं? तो किस दर्पण का आप लोग प्रयोग करते हैं आप लोगों से पूछा गया है। ओके, तो सिंपली अगर हम लोग बात कर रहे हैं कॉनकेव मिरर का काम क्या होता है आप लोग का, ये एक कन्वर्जिंग लेंस है। क्या करता है कन्वर्जिंग लेंस, बताओ फटाफट। कन्वर्जिंग लेंस में क्या होता है आप लोग का, जितनी भी रे ऑफ लाइट है उसे फोकस पर क्या कर देता है आप लोग का, केंद्रित कर देता है। समझ आया कि नहीं? और फोकस पर केंद्रित कर देता है तो इसका मतलब क्या हो गया, जितनी भी आप लोगों की सन की रेस होंगी उन्हें क्या करेगा, फोकस कर देगा, केंद्रित कर देगा सूर्य की किरणों को, ठीक है। और उससे क्या होगा, हम लोग को एक हाई टेम्परेचर प्राप्त हो जाएगा। जब आप लोगों की बहुत सारी किरणें एक ही जगह पर फोकस होंगी तो हाई टेम्परेचर आप लोग का क्रिएट होगा और इजीली हम लोग जो है सोलर कुकर में जो भी कुक करना चाहते हैं वो हम लोग कुक कर पाएंगे। तो उत्तर क्या हो जाएगा हम लोग के लिए, किस टाइप का हम लोग मिरर प्रयोग में लेते हैं, वो हो जाएगा आप लोग का अवतल दर्पण, कॉनकेव मिरर, ठीक है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आप लोग का स्क्रीन पर आज का है। क्या बोला गया है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व ठोस अवस्था वाले उपकरणों के लिए अर्धचालक में डोपिंग एजेंट के रूप में प्रयोग किया जाता है? Which of the following element is used as a doping agent in semiconductor for solid state devices? ठीक है, तो सॉलिड स्टेट डिवाइसेस में जो डोपिंग एजेंट का हम लोग काम करते हैं या फिर डोपिंग एजेंट को हम लोग प्रयोग में लेते हैं, ठीक है, तो वो कौन सा सेमीकंडक्टर हो जाएगा आप लोग का, आर्सेनिक, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी आप लोग का सही होने वाला है। अब देखो हिंदी में आप लोग को ऊपर नीचे दे दिए गए हैं, तो इधर क्या लिखोगे आप लोग, आर्सेनिक, समझ आया कि नहीं, सैनिक, और ऊपर क्या लिखोगे आप लोग, लिथियम। तो ये आप लोग के जो है हिंदी में ऑप्शन ऊपर नीचे हो गए थे, ठीक है, तो इनको करेक्ट कर लो, ऑप्शन नंबर सी आप लोग का सही उत्तर होने वाला है, ठीक है। तो फाइव क्वेश्चन हम लोगों ने कंप्लीट कर लिए, अब हम लोग बात कर लेते हैं बुक के बारे में। तो ये बुक आप लोग की रहेगी एसएसआर के लिए और सेकंड वाली जो बुक है वो रहेगी आप लोग की एमआर के लिए। डेली बेसिस पे आप लोग को जो है फिफ्टी क्वेश्चन मिल रहे हैं ये भी एमआर के लिए। बाकी और भी आप लोग प्रैक्टिस करना चाहते हो क्योंकि पचास क्वेश्चन से तो आप लोग का सिलेक्शन नहीं होगा, ठीक है। आप लोग को और भी क्वेश्चन करने होंगे, उसके लिए आप लोग क्या कर सकते हो, इस प्रैक्टिस बुक को खरीद सकते हो और एसएसआर की प्रिपरेशन कर रहे हो तो इस वाली को आप लोग बाय कर सकते हो। प्रैक्टिस सेट लगाने का तरीका ऑलरेडी आप लोगों को बता दिया गया है कैसे लगाने हैं। पहले प्रैक्टिस सेट कंप्लीट करो, उसके बाद एनालाइज करो। एनालाइज कैसे करोगे, जो हम लोगों ने आप लोगों को सॉल्यूशन प्रोवाइड करे उससे आप लोग अच्छे से एनालाइज भी कर पाओगे। इससे क्या होगा, आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं होगी क्वेश्चन, आप लोगों को अपना जो क्वेश्चन पेपर है उसको एनालाइज करने में।
चाहो तो ये मॉक टेस्ट आप लोग ऑनलाइन भी बाय कर सकते हो एंड्रॉइड ऐप पर जाकर अग्रवाल एग्जाम कार्ट की, ठीक है। तो आप लोग या तो ऑनलाइन परचेज कर लो या फिर आप लोग बुक भी परचेज कर सकते हो। तो बुक को आप लोग जो ऑफलाइन भी परचेज कर सकते हो नियर बाय जो भी आप लोग का बुक स्टोर है, या फिर ऑनलाइन आप लोग www.examcart.in से भी आप लोग जो है परचेज कर सकते हो इस बुक को, ठीक है। चलिए, बाकी अगर आर्मी की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आर्मी के लिए प्रेफर कर सकते हो ये दो बुक, या आप लोग की जीडी के लिए हो जाएगी और ये आप लोग की आर्मी क्लर्क के लिए होने वाली है, ठीक है। चलिए तो बढ़ते हैं फिर क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। क्वेश्चन नंबर सिक्स आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है। क्या बोला गया आप लोगों से, which of the following statement about aqua regia is not correct, ठीक है। तो एक्वा रेजिया के लिए कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है? जब हम लोग बात कर रहे हैं एक्वा रेजिया की, तो ये एक सॉल्यूशन होता है किसका, नाइट्रो हाइड्रोक्लोरिक एसिड का, तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा आप लोग का। हमें बताना है incorrect option. Mixing of aqua regia with the organic compound. अब आप लोग को पता है ऑर्गेनिक कंपाउंड के साथ अगर एक्वा रेजिया को हम लोग मिक्स करते हैं तो क्या होता है, उससे एक्सप्लोजन हो जाता है आप लोगों का, ठीक है, मतलब विस्फोट हो जाता है आप लोग का, मतलब ये भी ऑप्शन सही है आप लोग का। अब हम लोग को ऑप्शन नंबर सी क्या दे रखा है, आप लोगों को पता है कि एक्वा रेजिया सॉल्यूशन जो है एक आप लोग का एनर्जेटिक है, ठीक है, ऊर्जा युक्त है आप लोगों का, और इससे क्या होता है आप लोग का एक्सप्लोजन भी हो सकता है, विस्फोट भी हो सकता है, ठीक है। तो मतलब ऑप्शन नंबर ये भी आप लोग का सही है। विस्फोट का अभी मैंने ऊपर बताया था, ऑर्गेनिक कंपाउंड के साथ अगर एक्वा रेजिया को आप लोग जो है मिक्स करोगे तो क्या हो जाएगा, आप लोग का विस्फोट हो जाएगा, ठीक है। अब अगर हम लोग बात करते हैं ऑप्शन नंबर डी की, तो आप लोगों को पता है जो कन्वेक्शनल सॉल्यूशन होता है, ठीक है, तो इसमें आप लोगों का हाइड्रोक्लोरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड का जो रेशियो दे रखा होता है वो क्या आता है, तीन रेशियो एक के बराबर आता है, और इसमें क्या दे रखा है आप लोगों को तीन रेशियो दो के बराबर। तो ये ऑप्शन क्या होने वाला है आप लोग का, इनकरेक्ट ऑप्शन होने वाला है, मतलब इस क्वेश्चन के लिए ये ऑप्शन आप लोग का सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पर। क्वेश्चन नंबर सेवन आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है। क्या बोला गया है क्वेश्चन नंबर सेवन में, which of the following is used in, ठीक है, which sorry which type of carbon is used in pencil, ठीक है, मतलब किस टाइप का जो कार्बन है वो पेंसिल बनाने के प्रयोग में लिया जाता है, ठीक है। देखो क्लास आप लोग की दूसरी बार मेरे को रिकॉर्ड करनी पड़ रही है, इसलिए मैं चेक करने आया था कि एक्चुअली में आप लोग का ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा है कि नहीं, क्योंकि एक बार क्लास में रिकॉर्ड कर चुका हूं जिसमें ऑडियो ही नहीं आया आप लोगों का, अब ये दूसरी बार आप लोग की क्लास रिकॉर्ड हो रही है, ओके। चलिए चलो अभी तक तो ऑडियो का सब कुछ क्लियर है आप लोग का। क्या दे रखा है इसमें क्वेश्चन नंबर सेवेंथ में, which type of carbon is used in pencil. Pencil में आप लोगों का किस प्रकार का कार्बन प्रयोग में लिया जाता है? तो आप लोगों को पता है पेंसिल का क्या काम होता है, हम लोग जो है नोटबुक पे पेंसिल से लिख देते हैं जो भी हम लोग को लिखना होता है, फॉर्मूले हो गए या हम लोग के नोट्स हो गए, ठीक है, और उसको हम लोग रब भी कर सकते हैं इरेजर के प्रयोग करके, ठीक है। इरेजर को अगर हम लोग काम में लेते हैं तो उसको रब भी कर सकते हैं जो भी हम लोग ने लिखा है, ठीक है। तो ग्रेफाइट को इसलिए हम लोग पेंसिल बनाने के प्रयोग में लेते हैं कि इजीली उसको हम लोग हटा सकें, रफ कर सकें, समझ आया कि नहीं। तो आंसर क्या हो जाएगा आप लोग का, जो ग्रेफाइट है उसको हम लोग जो है पेंसिल बनाने के काम में लेते हैं, ठीक है। मतलब ग्रेफाइट जो आप लोग का कार्बन का फॉर्म है उसको पेंसिल बनाने के प्रयोग में लिया जाता है। चलो तो क्वेश्चन नंबर एट आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है। क्या बोला गया क्वेश्चन नंबर एट में? Which one of the following stages in the cell cycle is not a part of interphase? तो सेल साइकिल में इंटरफेज का इसमें से कौन सा पार्ट नहीं है, ठीक है। जब हम लोग सेल साइकिल की बात कर रहे हैं तो इंटरवल गैप टू भी है आप लोग का पार्ट, ठीक है, इंटरवल गैप वन भी है आप लोग का पार्ट, और आप लोग का सिंथेसिस भी पार्ट है, ठीक है। मतलब तीनों हो गए, बचा कौन सा आप लोग का ऑप्शन नंबर ए। तो माइटोसिस आप लोग का क्या आ जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। ये आप लोग का सेल साइकिल में इंटरफेस का क्या नहीं होता, आप लोग का पार्ट नहीं होता, ठीक है। तो आंसर क्या हो गया आप लोग का माइटोसिस, ऑप्शन नंबर ए जो आप लोग का सही उत्तर होने वाला है, ठीक है। चलिए तो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है। क्या बोला गया है? Pyorrhea is an infection that affect the gum tissue and if left untreated can lead to tooth loss, ठीक है। तो अगर हम लोग पायरिया की बात कर रहे हैं तो पायरिया एक प्रकार का आप लोग का इन्फेक्शन है। अगर इसको हम लोग अनट्रीटेड रखते हैं तो इससे क्या होगा, हम लोग का हमें दांत अपना गंवाना पड़ेगा। तो ये किस टाइप का इन्फेक्शन है ये पूछा गया है। बैक्टीरियल है आप लोग का, पैरासिटिक है आप लोग का, या वायरल है, या फिर फंगल है आप लोग का, ठीक है। जब हम लोग बात कर रहे हैं पायरिया की, तो पायरिया किसकी वजह से होता है आप लोग का? दांत में जब बैक्टीरिया लग जाता है, और बैक्टीरिया लगने की वजह से क्या हो जाता है आप लोग का पायरिया इन्फेक्शन हो जाता है, और इसकी वजह से क्या होता है हम लोग को अपने दांत भी गंवाने पड़ते हैं, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, किस टाइप का इन्फेक्शन आप लोग का, एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। समझ आया कि नहीं, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर टेंथ की बात करते हैं। दांत के कारण होने वाले एक आम त्वचा संक्रमण है। Ringworm is a common skin infection caused by, जो आप लोग का रिंग बॉम्ब होता है या दांत दाग दाग होते हैं, दाग सॉरी दांत होते हैं आप लोग के, ठीक है, वो जो है आप लोग का कॉमन स्किन इन्फेक्शन है। तो वो किसकी वजह से होता है आप लोग का, वायरस की वजह से, फंगस की वजह से, प्रोटोजोआ की या बैक्टीरिया की वजह से, ठीक है। तो अब आप लोग को पता है जो हम लोग के शरीर में जो दाद होते हैं वो किसकी वजह से होते हैं, आप लोग की फंगस की वजह से हो जाते हैं। समझ आया कि नहीं? तो उत्तर क्या हो जाएगा आप लोग का, फंगस जो है सही उत्तर होने वाला है, ठीक है। चलो तो इधर आप लोग के साइंस के क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम लोग करने वाले हैं मैथ के क्वेश्चन, फटाफट से स्टार्ट कर रहे हैं। इलेवेंथ क्वेश्चन आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है। क्या बोला गया है ग्यारहवें क्वेश्चन में, निम्न व्यंजक को हल करें, ठीक है। इस व्यंजक को हमें इस व्यंजक को हमें क्या करना है, सॉल्व करना है। सॉल्व द फॉलोइंग एक्सप्रेशन. अब 1.7 इंटू 1.7 किसके बराबर आएगा, 2.89 के बराबर। आई होप 17 का स्क्वायर पता होगा आप लोगों को। 2 का मल्टीप्लाई करोगे 1.7 में, इसका मल्टीप्लाई करोगे 1.3 में, तो ये क्या आ गया आप लोग का 3.4 के इक्वल। 3.4 का 1.3 में करोगे तो कितना आ गया 4.42 के बराबर। कोई दिक्कत?
अब तेरह का मल्टीप्लाई तेरह में करोगे 169 अब इधर एक के बाद पॉइंट लगा हुआ है तो क्या आ जाएगा 1.69 के बराबर, कोई दिक्कत। अब प्लस कर दो, नौ और नौ अठारह और दो आप लोग के बीस कैरी दो, छह और चार दस और आठ अठारह और दो कितना हो गया बीस कैरी दो, एक एक और चार कितना हो गया पाँच और दो सात और कैरी दो कितना आ गया आप लोग का नौ, मतलब आंसर क्या आ जाएगा आप लोग का नौ के बराबर, ठीक है। तो इसको सॉल्व करोगे तो उत्तर कितना हो गया आप लोग का नौ के बराबर। इसको मैंने आप लोगों को बताया कि डायरेक्ट ही सॉल्व किया करो, ज्यादा स्टेप मत बढ़ाया करो इस टाइप के सिंप्लीफिकेशन टाइप के क्वेश्चन में, ठीक है। तो डायरेक्ट सॉल्व किया करो, पहले जो भी अब आप लोग सिंप्लीफाई अपने मन में कर सकते हो वो करो, फिर उसके बाद डायरेक्ट प्लस दे रखा है प्लस करो, माइनस दे रखा है वो एक साथ करो प्लस माइनस, ठीक है। डिवाइड और मल्टीप्लाई पहले आप लोग कर लिया करो, उसके बाद जो प्लस और माइनस रहेगा आप लोग का वो एक साथ कर दिया करो, ठीक है, ठीक है, समझ आया कि नहीं। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करते हैं, क्या बोला गया, what will be the middle proportional of x and y, मतलब एक्स और वाई का हम लोग को क्या बताना है, मध्य समानुपाती बताना है, ठीक है। तो एक्स और वाई के लिए मध्य समानुपाती क्या होता है, अंडर रूट में एक्स वाई के बराबर। तो उत्तर क्या हो जाएगा आप लोग का, ऑप्शन नंबर ए जो है सही उत्तर होने वाला है, ठीक है। चलिए डायरेक्ट क्वेश्चन था, क्वेश्चन नहीं करना था। क्वेश्चन नंबर तेरह पे बढ़ते हैं फिर हम लोग। क्या बोला है क्वेश्चन नंबर तेरह, यदि एक सौ चवालीस बट्टे पॉइंट एक सौ चवालीस इक्वल टू चौदह पॉइंट चार बट्टे एक्स है तो एक्स का मान बताना है, मतलब वैल्यू ऑफ एक्स फाइंड करना है इसमें। डायरेक्ट सॉल्व करें इसको, सिंपली क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो। क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो चौदह पॉइंट चार इंटू पॉइंट एक सौ चवालीस और डिवाइड में कितना आ गया आप लोग का एक सौ चवालीस के इक्वल। अब इस एक सौ चवालीस से इसको डिवाइड करोगे तो पॉइंट हटाओगे तो इधर जीरो बढ़ जाएगा बस आप लोग का टेन, कोई दिक्कत इधर तक। अब टेन से डिवाइड और कर दो इसको तो क्या आ जाएगा पॉइंट जीरो वन फोर फोर के बराबर। तो ये आप लोग का सिंप्लीफिकेशन या एक्स की वैल्यू आ जाएगी। समझ आया कि नहीं? तो उत्तर क्या हो गया आप लोग का ऑप्शन नंबर बी जो है इधर हम लोग का सही उत्तर होने वाला है इस क्वेश्चन के लिए। चलो तो क्वेश्चन नंबर चौदह पे बढ़े फिर हम लोग। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है। क्या बोला गया है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में, राधा रानी से 480 आठ प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से उधार लेती है। तो क्या कर रही है राधा जो है रानी से उधार ले रही है चार सौ अस्सी रुपए आठ परसेंट की ब्याज लगा रही है, ठीक है। तो राधा को रानी को कर्ज को ढाई साल के बाद पूरा करने के लिए कितना धन देना होगा? तो राधा रानी को कितना धन देगी ढाई साल बाद, ठीक है, अगर आठ परसेंट की वार्षिक ब्याज पे अगर वो ले रही है साधारण ब्याज पर, समझ आया कि नहीं? तो देखो हम लोग जब सिंपल इंटरेस्ट की बात कर रहे हैं, एसआई की बात कर रहे हैं, फॉर्मूला डायरेक्ट होता है P into R into T बटा हंड्रेड के बराबर बटे, ठीक है। तो इधर सिंपली अगर हम लोग ऐसा ही इस पर निकालते हैं सिंपल इंटरेस्ट कितना बनेगा आप लोग का, तो 480 आप लोग का प्रिंसिपल वैल्यू थी, कितने परसेंट ब्याज थी आठ, कितना समय था ढाई साल, और डिवाइड में क्या आ गया आप लोग का सौ आ जाएगा, पॉइंट हटाओ जीरो बढ़ गया इधर, पच्चीस से इसको डिवाइड करोगे चालीस बार जाएगा, ठीक है, और चार से इसको डिवाइड करोगे दो बार जाएगा, और दस से चार सौ अस्सी को करोगे तो अड़तालीस बचा, अड़तालीस का मल्टीप्लाई दो में करोगे तो क्या आ गया नाइनटी सिक्स के बराबर। तो ये तो इस पे क्या होगी आप लोग की ब्याज होगी, सिंपल इंटरेस्ट हो गया।
अब हम लोग को बताना है कि कितना उसे धन देना पड़ेगा, ठीक है। तो क्या आ गया 480 प्लस इसमें ब्याज 96, कितना आ गया आप लोगों का 576 के बराबर। तो 576 रुपए उसे देने पड़ेंगे ढाई साल के बाद। समझ आया कि नहीं? किसको? राधा को, रानी को। समझ आया कि नहीं? तो उत्तर क्या हो जाएगा आप लोग का ऑप्शन नंबर डी जो आप लोग का सही उत्तर होने वाला है इस क्वेश्चन के लिए। बढ़े क्वेश्चन नंबर 15 पर। चलो तो क्वेश्चन नंबर 15 आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है। इसमें एक करेक्शन करना है आप लोगों को, वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। किसी धनराशि का 10% वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्ष का साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर आप लोगों को 170 दे रखा है। तो इधर क्या हो जाएगा आप लोग का चक्रवृद्धि ब्याज माइनस साधारण ब्याज का जो आप लोगों को डिफरेंस दे रखा है वो 170.5 हो जाएगा। इतना चेंज करना है बस, एस आई की जगह सी आई कर लेना, सी आई की जगह एस आई कर लेना, क्योंकि अगर हम लोग इससे सॉल्व करते हैं तो हम लोग का आंसर जो है नेगेटिव में आएगा। और आप लोगों को पता है कि अगर हम लोग जो है ब्याज ले रहे हैं तो वो नेगेटिव में तो आप लोगों का कैसे भी नहीं आ सकता, ठीक है। तो सी आई निकालने के लिए फॉर्मूला क्या होता है, P one plus R by hundred की whole power N minus one के बराबर। कोई दिक्कत? माइनस एस आई क्या हो जाएगा आप लोग का P into R into T by hundred के बराबर इक्वल टू में एक सौ सत्तर पॉइंट पांच के बराबर। अब हमें इधर पी निकालना है, प्रिंसिपल वैल्यू निकालनी है, ठीक है। क्या आ जाएगा आप लोग का वन प्लस आर का वैल्यू क्या होगी, रेट कितनी दे रखी दस, दस का डिवाइड हंड्रेड में तो एक बट्टे दस हो गया, तो एक बट्टे दस होल पावर तीन, तीन साल के लिए लिया है, माइनस वन, और इधर क्या आ जाएगा आप लोग का माइनस के आर कितना आ गया टेन, टी कितना हो गया आप लोग का तीन साल, डिवाइड में कितना आ गया आप लोग का हंड्रेड, कोई दिक्कत इधर तक, इक्वल टू में एक सौ सत्तर पॉइंट पांच के बराबर, ठीक है। तो ये हो जाएगा आप लोग का पी। अब इसको सॉल्व करोगे तो ग्यारह बट्टे दस, इसका क्यू करोगे तो ग्यारह का क्यू होता है एक तेरह सौ इकतीस के बराबर, और माइनस कर दोगे दस का क्यू मतलब एक हजार को, डिवाइड में क्या आ गया आप लोग का एक हजार, माइनस कितना आ जाएगा आप लोग का एक जीरो से जीरो उड़ा दो और थ्री डिवाइड बाय टेन करोगे तो पॉइंट थ्री आ गया आप लोग का, इक्वल टू में एक सौ सत्तर पॉइंट पांच के बराबर, ठीक है। तो क्या आ जाएगा आप लोगों का इधर तीन सौ इकतीस डिवाइड बाय वन थाउजेंड करोगे तो पॉइंट थ्री थ्री वन के बराबर, और ये कितना आप लोग का तीन सौ के बराबर, तो पॉइंट थ्री थ्री वन में से अगर तीन सौ को माइनस करोगे तो कितना बचेगा फटाफट से बता दो मुझे, ठीक है। तो पी निकालेंगे तो कितना आ गया आप लोग का एक सौ सत्तर पॉइंट पांच डिवाइड बाय क्या आ गया आप लोग का पॉइंट जीरो थ्री वन के बराबर। तो पॉइंट हटाओ, इधर से पॉइंट हटाओ तो दो जीरो ऊपर आ जाएंगे। तो अब हम लोग को क्या करना है, इधर सिंपली इसको जो है ये कितना दे रखा है आप लोगों को एक लाख सत्तर हजार को डिवाइड करना है इकतीस से, तो कितना बचेगा आप लोग का पांच सौ, सॉरी पांच हजार पांच सौ के बराबर। समझ आया कि नहीं? तो ये क्या हो जाएगी हम लोग की प्रिंसिपल वैल्यू हो जाएगी, धनराशि हो जाएगी, ठीक है। तो उत्तर क्या हो गया हम लोग का सी ऑप्शन जो है सही उत्तर होने वाला है इधर। ओके चलिए।
करते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की बात। क्वेश्चन नंबर 16 आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है। क्या बोला गया है, यदि चीनी का मूल्य आप लोग को 10% गिर जाता है तो किसी घर में चीनी की खपत कितनी परसेंट बढ़ाई जाए ताकि चीनी पर होने वाली व्यय में कोई गिरावट ना है। ठीक है, if the price of sugar fall by 10%, मतलब चीनी जो है 10% से गिर जाती है, then by what percent should the consumption of sugar in a house be increased। ये कंजप्शन है, खपत है, उसको कितना परसेंट बढ़ा दें, जो एक्सपेंडिचर था आप लोग का शुगर पर वो जो है उतना ही रहे जितना पहले था। ठीक है, तो इसके लिए डायरेक्ट आप लोग का फॉर्मूला होता है कंजप्शन इंक्रीज्ड के लिए क्या होता है, फटाफट बताते हैं। इंक्रीज्ड बराबर क्या होता है आप लोग का R by hundred minus R into hundred के बराबर। कितनी परसेंट की आप लोगों की गिरावट आई, दस परसेंट की, डिवाइड में हंड्रेड माइनस दस परसेंट इंटू हंड्रेड के बराबर क्या आ जाएगा, ten by ninety into hundred के बराबर, मतलब कि सौ बट्टे नौ के बराबर। अब डिवाइड करो तो सिंपली क्या आ गया, ग्यारह सही एक बट्टे नौ के बराबर। तो मतलब कि हम लोग को ग्यारह सही एक बट्टे नौ क्या करना पड़ेगा, अपनी खपत जो है चीनी की बढ़ानी पड़ेगी, जिससे कि इसका जो पहले जितना खर्चा चीनी पर हम लोग कर रहे थे उतना ही खर्चा हम लोग दस परसेंट चीनी गिरने पर करें। समझ आया कि नहीं? तो उत्तर क्या हो जाएगा हम लोग का, ग्यारह सही एक बट्टे नौ, मतलब ऑप्शन नंबर डी जो हम लोग का सही उत्तर होने वाला है। ये डायरेक्ट फॉर्मूला याद रखो कंजप्शन इंक्रीज के लिए। ठीक है, चलो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 17 की। क्वेश्चन नंबर 17 आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है। क्या बोला गया है, एक कक्षा के 15 लड़के एवं 10 लड़कियों का औसत वजन 32.6 किलोग्राम आप लोगों को दे रखा है। <coughs> यदि लड़कों का औसत वजन आप लोगों को 33 किलोग्राम दे रखा है तो लड़कियों का औसत वजन क्या होगा? The average weight of 15 boys and 10 girls of a class is 32.6 kilogram. If the average weight of boys is 33 kilogram, if so, what will be the average weight of the girls? तो गर्ल्स का जो एवरेज वेट होगा वो क्या होगा? ठीक है, माना कि नंबर ऑफ बॉयज एक कक्षा में कितने थे, एन वन थे, इसका एवरेज कितना था, ए वन था, प्लस गर्ल्स कितनी थी, एन टू थी, एवरेज कितना था, ए टू था, और डिवाइड में क्या आएगा आप लोग का, number of girls plus number of boys, तभी तो एवरेज निकाल पाएंगे हम लोग। और इक्वल टू में क्या आ गया आप लोग का, जो एवरेज निकल रहा है मतलब कि बत्तीस पॉइंट छह के बराबर। कितने लड़के हैं, पंद्रह, एवरेज कितना है लड़कों का, तैतीस, ठीक है, लड़कियां कितनी है, दस, एवरेज हमें लड़कियों का निकालना है, डिवाइड में लड़के प्लस लड़कियां कितनी है टोटल पच्चीस, इक्वल टू में क्या आ जाएगा आप लोग का बत्तीस पॉइंट छह के बराबर। तो क्या आ गया पंद्रह इंटू तैतीस, इधर क्या आ जाएगा टेन ए टू के बराबर, इधर क्या आ गया बत्तीस पॉइंट छह इंटू पच्चीस के बराबर। अब चार का मल्टीप्लाई कर दो इधर और डिवाइड में चार कर दो, ठीक है, इससे हम लोग के लिए सिंपल हो जाएगा। अब बत्तीस पॉइंट छह को डिवाइड करोगे चार से बत्तीस आठ बार जाएगा, और छह कितनी बार जाएगा एक बार, और बीस कितनी बार जाएगा पांच बार।
और इसका मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ गया सौ, मतलब कि सौ का मल्टीप्लाई करोगे आठ पॉइंट पंद्रह में तो आठ सौ पंद्रह हो गया इधर। अब इसका और मल्टीप्लाई कर लो तो पंद्रह इंटू तैतीस, पंद्रह का मल्टीप्लाई करोगे तीन से कितना आ गया पंद्रह कैरी एक, three into one, three plus one कितना आ गया फोर, मतलब पैंतालीस। अब यही पैंतालीस आप लोग का आएगा तो नीचे लिख दो, क्या आ गया 495 के बराबर। ये तो हो गया आप लोग का पंद्रह इंटू तैतीस करोगे तो, तो four ninety five plus ten A two के बराबर। तो टेन ए टू बराबर क्या आ गया आठ सौ पंद्रह माइनस पांच सौ पचानवे के बराबर। माइनस करो, पांच में से पांच गए जीरो बचे, और ग्यारह में से नौ गए तो कितने बचे दो बचे, और इधर क्या बचेगा आप लोग का सात में से अगर चार गए तो तीन बचे, तीन सौ बीस, ठीक है। तो ए टू जो एवरेज आएगा लड़कियों का वो कितना आने वाला है आप लोग का बत्तीस किलोग्राम के इक्वल। मतलब ऑप्शन नंबर बी जो है हम लोग का सही उत्तर होने वाला है इस क्वेश्चन के लिए। I hope आप लोगों को क्वेश्चन बहुत अच्छे से क्लियर हो चुका है, क्वेश्चन में ज्यादा कुछ नहीं था, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 18 आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है। क्या बोला गया है, ए एक कार्य को 10 दिन में और बी उसी कार्य को 15 दिन में पूरा करता है। अगर दोनों एक साथ कार्य करें तो वह कार्य कितने दिन में पूरा हो जाएगा, ठीक है। तो ए जो है उस कार्य को करने में 10 डेज लगा रहा है, वहीं अगर बी की बात कर रहे हैं तो कितने दिन लगा रहा है, 15 दिन लगा रहा है। तो टुगेदर अगर वर्क करते हैं तो कितने दिन लगाएंगे, तो टुगेदर के लिए आप लोगों को फॉर्मूला बता दिया है A B upon A plus B के बराबर। तो ए अकेला करता है तो 10 दिन लगाएगा, बी अकेला करता है तो 15 दिन लगा रहा है। डिवाइड में ए प्लस बी मतलब 10 प्लस 15, क्या आ जाएगा आप लोग का 15 मतलब कि 150 और नीचे क्या आ गया आप लोग का 25 के बराबर। अब इसको क्या करोगे, सिंपली डिवाइड करोगे तो 25 से 150 को डिवाइड करोगे कितनी बार जाएगा, 6 बार जाएगा। मतलब ए और बी अगर एक साथ काम करेंगे तो उसी कार्य को कितने समय में कर लेंगे, केवल 6 दिनों में कर लेंगे। समझ आया कि नहीं? तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो आप लोग का सही उत्तर होने वाला है इस क्वेश्चन के लिए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और मजेदार क्वेश्चन है बोले तो, ठीक है। एक बंदर गोलाकार खंभे जो कि 21 मीटर ऊंचा है, एक आप लोग को गोलाकार खंभा दे रखा है 21 मीटर ऊंचा है, पर एक मिनट में 6 मीटर चढ़ सकता है। मतलब एक मिनट में क्या कर रहा है, 6 मीटर ऊपर चला जाता है, उस खंभे पर चढ़ जाता है। लेकिन अगले एक मिनट में, मतलब एक मिनट में 6 मीटर ऊपर गया, फिर क्या करता है अगले एक मिनट में 3 मीटर नीचे आ गया। पता नहीं क्या खेल कर रहा है, बंदर है भैया, खेल तो करेगा, ठीक है। मतलब छह क्या कर रहा है बंदर की 6 मीटर ऊपर पहुंच रहा है, 3 मीटर नीचे आ रहा है, मतलब 2 मिनट में 3 मीटर ही <coughs> तीन मीटर ही चढ़ रहा है। बंदर को खंभे की चोटी पर पहुंचने में कितना समय लगेगा? बंदर कलाकार है भैया, चोटी पर तो पहुंच के रहेगा, ठीक है। तो चलो क्वेश्चन सॉल्व करें। A monkey can climb 6 metre on the circular pole, English में भी क्वेश्चन पढ़ते रहे एक बार। Which is 21 meter high in 1 minute but slip 3 meter in next 1 minute. The time taken by the monkey to reach the top of the pole. मतलब 21 मीटर का एक खंभा दे रखा है जिस पर 6 मीटर चढ़ता है एक मिनट में और अगले एक मिनट में 3 मीटर नीचे उतर आता है, ठीक है। तो टोटल 2 मिनट में कितना चढ़ रहा है, केवल 3 मीटर। मतलब एक मिनट में बंदर छह मीटर चढ़ रहा है और अगले एक मिनट में, नेक्स्ट वन मिनट में तीन मीटर नीचे आ रहा है, ठीक है। तो मतलब अगर हम लोग बात कर रहे हैं दो मिनट में वो तीन मीटर ही चढ़ रहा है, समझ आया कि नहीं। अब अगर हम लोग बात कर रहे हैं दस मिनट की, तो दस मिनट में कितना चढ़ेगा बाबू, ठीक है, मतलब कि एक मिनट में कितना चढ़ रहा था तीन मीटर, और दो मिनट में कितना चढ़ रहा है, मतलब तीन मीटर, सॉरी एक मिनट में कितना चढ़ रहा है छह मीटर चढ़ रहा है, और दो मिनट की बात कर रहे हैं तो वो कितनी ऊंचाई तक पहुंचा है, वो तीन मीटर की ऊंचाई तक पहुंचा है, समझ आया कि नहीं। मतलब कि इधर अगर हम लोग आंसर की बात कर रहे हैं तो दस मिनट में कितना पहुंचना चाहिए वो तीस, बट तीस नहीं पहुंचेगा, क्यों? क्योंकि वो छह मीटर ऊपर जाता है, तीन मीटर नीचे आ जाता है। कितना पहुंचेगा आप लोग का, तीन इंटू पांच के बराबर। समझ आया कि नहीं? I hope आप लोग को अच्छे से क्लियर हो चुका है। मतलब दस मिनट में केवल पंद्रह मीटर ही ऊपर जाएगा। अब आप लोगों को पता है ये कैसे हो रहा है, ऑल्टरनेटली हो रहा है। पहले ऊपर छह मीटर ऊपर जाता है, फिर तीन मीटर नीचे आता है, फिर छह मीटर ऊपर जाता है, तीन मीटर नीचे आता है, छह मीटर ऊपर जाता है, तीन मीटर नीचे आता है। तो अब क्या होगा, छह मीटर ऊपर जाएगा और छह मीटर ऊपर जाएगा, वैसे ही क्या हो गया आप लोग का इक्कीस मीटर, मतलब कि जो चोटी है उस पोल की या खंबे की उस पर वो पहुंच गया। अब वो बाद में नीचे आए या कुछ भी करे उससे लेना देना नहीं है। मतलब ये हो गया कि दस मिनट प्लस अगली एक मिनट में वो खंबे की चोटी, मतलब कि जितना ऊंचा खंबा था उतनी ऊंचाई पर वो पहुंच गया। अब वो चाहे अगले एक मिनट में तीन मीटर नीचे आ जाए, फिर चढ़े, फिर आ जाए नीचे, वो उसके ऊपर है, ठीक है। मतलब ग्यारह मिनट में वो इक्कीस मीटर की ऊंचाई तय कर लेगा। समझ आया कि नहीं? तो बी ऑप्शन आप लोग का इधर करेक्ट होने वाला है। हमारा क्वेश्चन इधर ही खत्म हो जाता है। अब बंदर ऊपर चढ़े या नीचे उतरे वो उसके ऊपर है आगे, ठीक है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है। क्या बोला गया है, tap A and B can fill a cistern in six hours and nine hours respectively. Tap C can empty it in twelve hours. If all the three tap are open simultaneously, in how much time will the tank filled? ठीक है, तो एक्चुअली क्वेश्चन में बोला क्या गया है, छह घंटे में ए भरता है, ठीक है, जो ए है टंकी को छह घंटे में भरता है, ए नल जो है, नल बी जो है नौ घंटे में टंकी को भरता है, और सी जो नल है वो बारह घंटे में टंकी को खाली कर देता है। तो पूछा क्या गया है, अगर तीनों को एक साथ में चला दूं तो टंकी कितने घंटे में भर जाएगी, ये पूछा गया है, ठीक है। तो क्या करेंगे, छह नौ और बारह का पहले एलसीएम निकालेंगे। दो से डिवाइड करो तीन बार, ये नौ ये छह हो गया, दो से डिवाइड कर दो फिर से तीन नौ और तीन, तीन से करो तो वन थ्री वन, थ्री से एक और बार करो तीन तीन नौ, नौ दूनी अठारह, अठारह दूनी छत्तीस, तो एलसीएम कितना आ जाएगा आप लोग का, छत्तीस आने वाला है। तो बात करें उस टंकी की कैपेसिटी कितनी होगी, छत्तीस हो गई, कोई दिक्कत। अब अगर हम लोग बात कर रहे हैं कि जो नल ए है, ठीक है, वो छह घंटे में भर रहा है, ठीक है, तो ये बताओ फटाफट कि कितना टंकी को वो भरेगा, ठीक है। तो छत्तीस डिवाइड बाय छह।
कोई दिक्कत? तो मतलब कि छह लीटर टंकी क्या कर रहा है? ए नल भर रहा है, ठीक है। वहीं अगर हम लोग नल बी की बात कर रहे हैं तो नल बी क्या कर रहा है भैया? नौ घंटे में भर रहा है मतलब कि ये चार लीटर इस टंकी को भर रहा है, ठीक है। और वहीं अगर हम लोग नल सी की बात कर रहे हैं तो नल सी क्या कर रहा है कि ये जो है तीन लीटर उसको खाली कर देता है। समझ आया कि नहीं? टोटल कैपेसिटी छत्तीस की, ओके। अब देखो अगर हम लोग बात कर रहे हैं तो अगले एक घंटे में कितनी टंकी भरी जाएगी? तो छह प्लस चार मतलब दस लीटर, और खाली कितनी हो जा रही? सात, मतलब कितनी भरी जा रही है आप लोग की? सात लीटर भरी जा रही है। समझ आया कि नहीं? तो अगर हम लोग को निकालना है कि कितने घंटे में वो टंकी भरी जाएगी, तो छत्तीस में से अगर सात को हम लोग डिवाइड कर दें तो हम लोग के पास आ जाएगा कि कितने घंटे में वो टंकी भर जाने वाली है। तो डिवाइड करो, पैंतीस कितनी बार जाएगा? पांच बार, बचा क्या? एक, तो आंसर क्या आ जाएगा? पैंतीस, सॉरी पांच सही एक बट्टे सात घंटे के बराबर। समझ आया कि नहीं? तो पांच सही एक घंटे, एक बट्टे सात घंटे में आप लोगों की टंकी कंप्लीट भर जाएगी। ओके, और क्वेश्चन आप लोगों का बहुत सिंपल था, इजीली आप लोग कर सकते थे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 21 आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है। क्या बोला गया है? यदि सात नारंगियों का क्रय मूल्य छह नारंगियों के विक्रय मूल्य के बराबर है तो लाभ प्रतिशत बतानी है। If the cost price of seven oranges is equal to the selling price of six oranges, then the profit percentage कितना होगा, ठीक है। तो सात ऑरेंज का सीपी बराबर छह ऑरेंज का एसपी दे रखा है, तो एसपी सीपी का रेशियो निकालो, सात बट्टे छह के बराबर आ जाएगा। और परसेंटेज की जब हम लोग बात कर रहे हैं तो फॉर्मूला क्या होता है? एसपी माइनस सीपी। किस पे निकालते हैं हम लोग प्रॉफिट? हमेशा सीपी पर निकालते हैं, तो सीपी डिवाइड कर दो, और परसेंटेज में निकालना है तो हंड्रेड का मल्टीप्लाई कर दो, कोई दिक्कत? डिवाइड करो अलग अलग, SP by CP minus one into में हंड्रेड, ओके। और एसपी बाय सीपी का रेशियो कितना है? सात बट्टे छह माइनस एक, और इधर क्या आ जाएगा आप लोग का हंड्रेड के बराबर। तो क्या आ गया आप लोग का? सात माइनस छह बट्टे में छह इंटू में हंड्रेड, एक बट्टे छह इंटू हंड्रेड के बराबर। डिवाइड करो इसको, तो इसको डिवाइड करोगे तो कितना हो गया आप लोग का? पचास बट्टे तीन। अब पचास बट्टे तीन मतलब डिवाइड, पचास को तीन से डिवाइड करोगे तो एक बार जाएगा, और बीस कितनी बार जाएगा? छह बार जाएगा आप लोग का, बचा कितना? दो, तो दो बट्टे तीन आ गया। तो आप लोग का आंसर क्या हो जाएगा? सोलह सही दो बट्टे तीन परसेंट आप लोग का क्या होने वाला है? प्रॉफिट परसेंटेज होने वाला है इधर, ठीक है। तो ऑप्शन डी जो आप लोग का सही उत्तर होने वाला है इस क्वेश्चन के लिए। चलो क्वेश्चन नंबर 22 आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है। क्या बोला गया है? अवरोही क्रम में लिखे गए इस प्रेक्षण 45, 34, 32, 30, टू एक्स माइनस तेरह, एक्स प्लस वन, सत्रह, पंद्रह, चौदह, आठ की माध्यिका मीडियन 24 है, तो एक्स का मान आप लोगों को बताना है। तो किसमें लिखे गए हैं ये आप लोग के? डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखे गए हैं। और जब भी हम लोग मीडियन निकालते हैं तो किसमें लिखते हैं? असेंडिंग ऑर्डर में। तो लिख लो एक बार, एट, फोर्टीन, फिफ्टीन, सेवनटीन, ये एक्स प्लस वन है, ठीक है।
X plus one, two x minus तेरह, इधर तीस, इधर आप लोग का हो जाएगा बत्तीस, ये हो गया चौंतीस और पैंतालीस। कोई दिक्कत इधर तक? अब देखो हम लोग को माध्यिका निकालनी है, कितने ऑब्जर्वेशन है, दस ऑब्जर्वेशन दे रखे हैं, ठीक है, और दस क्या है आप लोग का इवन है, तो मीडियन निकालने के लिए क्या आएगा आप लोगों का, फिफ्थ टर्म प्लस इसका छठवां टर्म डिवाइडेड बाय टू, ये मीडियन हो जाएगा। कितना दे रखा है, चौबीस के बराबर। फिफ्थ टर्म देखो, पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवा ये है आप लोग का। छठवां टर्म देखो ये हो जाएगा आप लोग का टू एक्स माइनस थ्री के बराबर, डिवाइड में क्या आ गया आप लोग का टू इक्वल टू में क्या आ जाएगा चौबीस। एक्स प्लस टू एक्स क्या आ जाएगा थ्री एक्स के बराबर, और इधर क्या आ गया आप लोग का माइनस टू के बराबर, चौबीस मल्टीप्लाई बाय दो करोगे तो अड़तालीस हो जाएगा आप लोग का, ठीक है। इधर आप लोग का तेरह है यार, ओके, ये तेरह है आप लोग का, क्या आ गया आप लोग का इधर बारह के बराबर। इसको उधर ले जाओगे तो थ्री एक्स कितना आ जाएगा आप लोग का साठ के बराबर, मतलब एक्स का वैल्यू क्या आ गया आप लोग का ट्वेंटी के बराबर। तो एक्स की वैल्यू कितनी होने वाली है आप लोग की बीस होने वाली है इधर, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर तेईस आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट सॉल्व करोगे क्वेश्चन नंबर तेईस को। क्या बोला गया क्वेश्चन नंबर तेईस में, यदि टेन थीटा का वैल्यू कितना दे रखा है, वन दे रखा है, थीटा एक शून्य कोण आप लोग को दे रखा है, सॉरी न्यून कोण दे रखा है, मतलब एक्यूट एंगल दे रखा है, acute angle less than 90 degree, समझ आया कि नहीं। तो two sine theta cos theta minus cosec square theta का मान क्या होगा ये पूछा है। Two sine theta cos theta minus cosec square theta का मान बताना है। तो इधर निकालेंगे हम लोग tan theta equal to one, और वन किसका वैल्यू होता है टेन में पैंतालीस डिग्री का, मतलब कि थीटा का वैल्यू क्या आ गया पैंतालीस डिग्री। थीटा का वैल्यू आ गया तो टू साइन पैंतालीस, इधर कॉस पैंतालीस माइनस के कोसेक स्क्वायर पैंतालीस आ जाएगा। तो टू इंटू साइन पैंतालीस का value one by root two, cos पैंतालीस का value one by root two minus cosec पैंतालीस का वैल्यू क्या हो जाएगा आप लोग का सिंपली रूट टू का स्क्वायर के बराबर। तो root two root two two हो जाएगा आप लोग का, डिवाइड कर दो वन बचेगा, और रूट टू का स्क्वायर करोगे तो टू हो गया, तो आंसर क्या आ गया आप लोग का माइनस वन के बराबर, ठीक है। तो ए ऑप्शन जो है हम लोग का सही उत्तर होने वाला है, समझ आया कि नहीं। चलिए तो अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 24 की। तो क्वेश्चन नंबर 24 आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है। क्या बोला गया है क्वेश्चन नंबर 24 में, एक आयतन की लंबाई और चौड़ाई हम लोग को दो रेशियो वन दे रखी है के अनुपात में है, ठीक है। आयतन के परिमाप और क्षेत्रफल के आंकिक मान हम लोग को तीन रेशियो चार के अनुपात में दे रखे हैं। तो आयतन की लंबाई ज्ञात करनी है, क्या होगी इधर, ठीक है। तो एल अपॉन बी क्या दे रखा है, दो रेशियो वन के बराबर, और हम लोग को पैरामीटर अपॉन एरिया का जो आंकिक मान दे रखा है वो तीन बाय चार के बराबर, parameter two L plus B के बराबर, एरिया क्या होता है एल इंटू बी के बराबर, तीन बाय चार के बराबर दे रखा है। कोई दिक्कत? तो इधर हम लोग को क्या निकालना है, लेंथ निकालना है, इसका क्या लंबाई निकालनी है। तो हम लोग क्या करेंगे, इसका जो वृत्त है उसको चेंज करेंगे लेंथ के टर्म में, तो एल बाई टू के टर्म्स में आ गया। तो कर दो भैया टू एल प्लस बी की जगह एल बाई टू हो जाएगा आप लोग का, नीचे क्या आ गया एल इंटू बी की जगह एल बाई टू आ गया आप लोग का, कोई दिक्कत इधर तक। और इधर क्या आ जाएगा थ्री बाय फोर के बराबर, ठीक है।
तो ये क्या आ जाएगा L plus L by two मतलब one plus one by two three by two के बराबर, मतलब थ्री एल बाय टू के बराबर, और मल्टीप्लाई में टू आप लोग का है ही है। और इधर क्या आ गया आप लोग का एल स्क्वायर, ओके, और ये टू आप लोग का कहाँ पहुँच जाएगा ऊपर, और इक्वल टू में थ्री बाय फोर के बराबर। थ्री से थ्री उड़ गया आप लोग का, टू से एक टू उड़ गया आप लोग का, ओके। इसका मल्टीप्लाई करो इधर, इसका मल्टीप्लाई करो इधर, तो क्या आ जाएगा आप लोग का इधर two into four eight L के बराबर, इधर आप लोग का एल स्क्वायर आ गया। इसको इधर लेके आओ तो L square minus eight L equal to zero, मतलब एल इक्वल टू क्या आ जाएगा आप लोग का एट यूनिट के बराबर, मतलब इसकी लंबाई कितनी हो गई आठ यूनिट हो जाएगी। समझ आया कि नहीं, क्योंकि एल तो जीरो नहीं हो सकता क्योंकि आप लोग को ऑलरेडी इसका रेशियो दे रखा था। तो इधर से अगर हम लोग को वृत्त पूछी जाए तो वो भी निकाल लोगे कि नहीं, चौड़ाई निकाल लोगे, बी इक्वल टू क्या आएगा एट बाई टू मतलब फोर यूनिट के बराबर। समझ आया कि नहीं। तो इसकी जो चौड़ाई है वो चार यूनिट हो जाएगी और लंबाई कितनी हो जाएगी आठ यूनिट हो जाएगी। तो लंबाई का आंसर क्या आ जाने वाला है आप लोग का एट इकाई मतलब आठ यूनिट्स के इक्वल। तो आज की क्लास का अंतिम और लास्ट क्वेश्चन आप लोग का स्क्रीन पर आ चुका है। क्या बोला गया है, बी एक कार्य को तीस दिन में कर सकता है, यदि ए और बी साथ में उसी कार्य को बारह दिन में पूरा कर सकते हैं तो एक को वही कार्य पूरा करने के लिए कितने दिनों की आवश्यकता होगी, ये पूछा गया है। बोला क्या गया है, बी जो है तीस दिन में कार्य कंप्लीट करता है, ए और बी साथ में करते हैं तो बारह दिन लगाते हैं, तो ए अकेला अगर करता है तो कितने दिन लगाएगा। ये क्वेश्चन सेम पीछे कराया था। टुगेदर के लिए आप लोगों को जो है फॉर्मूला बताया क्या होता है आप लोग का A B by A plus B के बराबर। एक साथ कर रहे हैं तो कितना दिन लगा रहे हैं बारह दिन, ठीक है। और अगर हम लोग ए अकेला करता है तो माना कि एक्स दिन लगा रहा है, ठीक है, और बी करता है तो तीस दिन लगा रहा है। ए कितने एक्स दिन, इधर आप लोग का तीस हो जाएगा। इसका मल्टीप्लाई करो तो बारह एक्स प्लस, अब तीन का मल्टीप्लाई इसमें करोगे तो तीन सौ साठ इक्वल टू में क्या आ जाएगा आप लोग का तीस एक्स के बराबर। इसको इधर लेके आओ तो कितना आ गया आप लोग का अठारह एक्स इक्वल टू तीन सौ साठ के बराबर। मतलब एक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा तीन सौ साठ बट्टे अठारह के इक्वल, मतलब डिवाइड करोगे तो क्या आ गया आप लोग का ट्वेंटी के बराबर। तो ए अगर इस काम को अकेला करेगा तो उसे बीस दिन लगने वाले हैं इस कार्य को कंप्लीट करने में। समझ आया कि नहीं? तो ऑप्शन ए आप लोग का सही उत्तर होने वाला है। तो इधर आज की क्लास के 25 क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। आउट ऑफ 25 आप लोग का कितना स्कोर रहा है ये आप लोग को मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना है। बाकी क्लास आप लोग को अच्छा लगा है, क्लास को आप लोग लाइक कर सकते हो, अपने दोस्तों के साथ क्लास को शेयर कर सकते हो और कमेंट बॉक्स में बताया करो कि क्लास आप लोग को कैसी लग रही है, ठीक है। और आप लोगों को कुछ सजेशन देना है क्लास के लिए तो वो भी आप लोग कमेंट बॉक्स में दे सकते हो, ठीक है। बाकी इस क्लास का जो पीडीएफ है वो आप लोग को टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, ठीक है। तो टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर इससे पिछली वाली क्लास आप लोगों ने नहीं देखी है तो उसका लिंक भी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एक प्लेलिस्ट मैंने बना दी है, ठीक है, और उसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया, जाके आप लोग बैक टू बैक सारी छह जो क्लास है इससे पीछे वाली वो आप लोग देख लो अगर नहीं देखी अभी तक तो, ठीक है। बाकी आप लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, डेली बेसिस पे आप लोग को जो है क्लासेस मिलती रहेंगी। और हम लोग मिलेंगे अगली क्लास में, यानी कि कल की क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।